नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं आज आपके सम्मुख उपस्थित हुई हूँ तुला राशि का मार्च 2019 का राशिफल लेकर। इस वीडियो में हम विचार करेंगे कि मार्च 2019 में तुला राशि के जातकों के लिए गोचर कैसा है, कौन सा ग्रह शुभ फल देगा, कौन सा ग्रह अशुभ फल देगा। सर्वप्रथम मैं आपको स्पष्ट कर दूँ कि ये केवल एक साधारण गोचर फल है जो कि चंद्र राशि पर आधारित है, जो आपको बताएगा कि आपकी राशि के लिए कौन सा ग्रह अधिक बढ़िया फल दे सकता है। इसको अपनी कुंडली का फलादेश ना माने। आपकी कुंडली के अनुसार इसका फल क्या होगा, इसको जानने के लिए आपकी कुंडली का अध्ययन किया जाना जरूरी है, जिसमें चल रही दशा या अंतर्दशा के अनुसार ही आपको फल मिलेगा। अगर इस गोचर का आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, इस संबंध में आप मुझसे कोई प्रश्न करना चाहते हैं या आपकी कोई समस्या है जिसको जानना चाहते हैं, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे प्रश्न पूछ सकते हैं, अपना डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस दे सकते हैं। मेरी ये सेवा निःशुल्क है, इसके लिए आपसे कोई पैसा चार्ज नहीं किया जाएगा। हाँ, ये बात ज़रूर है कि आपको प्रश्न का उत्तर मिलने का इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे बारी-बारी से सभी के उत्तर देने होते हैं। हो सकता है आपको उत्तर मिलने में देरी हो जाए, उसके लिए मुझे क्षमा कीजिएगा। तो आइए दर्शकों, मैं शुरू करती हूँ अपना तुला राशि का मार्च 2019 का राशिफल, जो कि मेरी चंद्र राशि पर आधारित है। ये तुला राशि की कुंडली है, तुला राशि की, जिसमें तुला राशि लिखी है, सात नंबर की राशि जिसका स्वामी होता है शुक्र, उसमें चंद्रमा बैठा है, ये चंद्र राशि है तुला राशि। अब इस समय जो तुला राशि के लिए गोचर चल रहा है, वृश्चिक राशि में गुरु चल रहे हैं, शनि चल रहे हैं धनु राशि में, मकर राशि में केतु चल रहे हैं, शुक्र भी चल रहे हैं मकर राशि में, सूरज चल रहे हैं कुंभ राशि में, बुध चल रहे हैं मीन राशि में, मंगल चल रहे हैं मेष राशि में, और राहु और, और राहु चल रहे हैं कर्क राशि में। सबसे बड़ी बात जो तुला राशि वालों के लिए घटना घटने वाली है वो घटेगी सात मार्च 2019 को। सात मार्च 2019 को तुला राशि का जो अभी पिछले डेढ़ साल से स्थिति बनी हुई थी कि केतु यहाँ चल रहे थे और राहु यहाँ चल रहे थे, राहु चल रहे थे चंद्रमा की राशि में, चंद्रमा में और राहु में लड़ाई है, यानी आपके काम के भाव में, दशम भाव जिससे काम का विचार करते हैं, वहाँ एक ऐसा ग्रह चल रहा था जो अपने शत्रु की राशि में बैठा था। यानी आप जो काम भी कर रहे थे तो आपको यह पता नहीं था वो आप काम सही कर रहे हो या गलत कर रहे हो। आप जो डिसीजन ले रहे थे उसमें भी भ्रम की स्थिति बनी हुई थी क्योंकि राहु चल रहा था। जबकि कहते हैं कि राहु दशम भाव में अच्छा फल देता है, पर ये अच्छा फल पॉलिटिक्स के लोगों के लिए तो बहुत अच्छा है, पर तब भी ये क्योंकि अपने शत्रु की राशि में था तो उतना बलवान नहीं था राहु। और दूसरा आपके चौथे भाव, चौथा भाव जिससे मन का विचार करते हैं, सुख का विचार करते हैं, जीवन में संतुष्टि का विचार करते हैं, उसमें केतु चल रहा था मकर राशि में। तो ये आपकी ऐसी स्थिति थी कि आप काम कर रहे थे, काम में आपको वो फल नहीं मिल रहा था जो आपको मिलना चाहिए था, और साथ ही मन में संतुष्टि नहीं आ रही थी, अजीब सी बेचैनी सी स्थिति थी जो पिछली आपकी शुरू हुई है अगस्त 2017 से। वो स्थिति अब खत्म होगी सात मार्च 2019 को।
राहु तो जो है वो कर्क राशि से निकलकर अपनी उच्च राशि मिथुन में आ जाएँगे, आपके भाग्य भाव में एक ग्रह उच्च का आ गया। इसके साथ ही जो आपके केतु हैं वो मकर राशि से निकलकर धनु राशि में आ जाएँगे आपके तीसरे भाव में, पराक्रम भाव में। और मैंने जैसे आपको बताया था कि राहु केतु तीसरे, छठे व ग्यारहवें भाव का बहुत अच्छा फल देते हैं और यहाँ जो केतु है वो तीसरे भाव में आ गए। इस प्रकार तीसरा भाव प्रबल हो गया। अब हम देखते हैं कि पहली बात तो आपकी काम की बाधा खत्म, क्योंकि काम की स्थान से जो शत्रु क्षेत्रीय ग्रह था वो चला गया, तो आपके काम की बाधा खत्म हो गई। साथ ही आपका जो द्वितीयेश है मंगल, वो स्वराशि का चल रहा है और उसकी आपके दशम भाव पर दृष्टि भी है, तो आप चाहे नौकरी कर रहे हो या कोई व्यापार कर रहे हो तो आपकी एक मजबूत पोजीशन बन रही है। विशेषकर ये सप्तम भाव में मंगल का चलना मैं प्रॉपर्टी डीलर के लिए बहुत अच्छा मानती हूँ, क्योंकि सप्तम भाव से विचार करते हैं अपना व्यवसाय का, यानी आप अगर मकानों में डील करते हैं, जमीन में डील करते हैं तो आपको सौदे से फायदा हो सकता है। और सौदे से फायदा हो रहा है, इसकी पोजीशन कौन बता रहा है? धन की पोजीशन। आपका धन भाव का स्वामी मंगल यहाँ बैठा हुआ है और उसकी अपने ही भाव पे दृष्टि है। कैसे? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, यानी धनेश आपके धन भाव को देख रहा है। साथ ही आपके लाभ भाव का स्वामी सिंह राशि का स्वामी सूर्य भी आपके लाभ भाव को देख रहा है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यानी तुला राशि वालों के लिए धन की बड़ी उत्तम पोजीशन बनी हुई है। धनेश धन भाव को देख रहा है, लाभेश लाभ भाव को देख रहा है और आगे चल के 28 मार्च को गुरु भी जब यहाँ तीसरे भाव में आ जाएँगे तो गुरु भी आपके लाभ भाव को देखेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, यानी लाभ भाव की पोजीशन बहुत अच्छी बनी हुई है, यानी धन की स्थिति बढ़िया होने वाली है, चाहे आप नौकरी करते हो, व्यापार करते हो या प्रॉपर्टी या बिजनेस करते हो। इसके साथ ही आप देखिए कि सूर्य भी आपके पंचम में चल रहा है, तो 14 मार्च तक तो सरकारी नौकरी के जो लोग हैं, जो सरकार से जुड़े लोग हैं, वो थोड़ी सावधानी बरतें, लेकिन 14 मार्च के बाद सूर्य की पोजीशन बढ़िया होने वाली है। सूर्य अब यहाँ मीन राशि में आ जाएँगे बुध के साथ। सूर्य बुध आदित्य योग आपकी नौकरी के भाव में बन जाएगा। इसमें आपको सरकारी काम में सफलता मिलती दिखाई दे रही है। आपको कोई कोर्ट केस में केस चल रहा था और 14 मार्च के बाद उसकी डेट आती है, उसमें भी आपको सफलता मिलती दिखाई दे रही है। इसके अलावा आपके शत्रु जो आपको परेशान कर रहे थे उनसे भी आपको सामना करने में अब आसानी रहेगी। इसके साथ ही पॉजिटिव बात देखिए कि तुला राशि का स्वामी जो है शुक्र, वो अपने मित्र की राशि में आपके चौथे भाव में चल रहा है। चौथा भाव होता है सुख का। ज्योतिष शास्त्र में मानते हैं कि लग्नेश जिस भाव से संबंध करता है उस भाव की वृद्धि होती है, यानी अब तुला राशि के जीवन में सुख सुविधा में वृद्धि होने वाली है। सुख सुविधा में उनकी वृद्धि होने वाली है, सुख में वृद्धि होगी। और इसके साथ ही उनके ये स्थिति हो रही है कि अगर वो कोई मकान वगैरह लेना चाहते हैं तो वो मकान भी ले सकते हैं, क्योंकि शुक्र से विचार करते हैं वैभव का, विलासिता का, तो उसमें आपकी वृद्धि होने वाली है, क्योंकि मंगल की पोजीशन बहुत अच्छी बनी हुई है, तो आप मकान के बारे में विचार कर सकते हैं। तो और साथ ही शुक्र की पोजीशन, शुक्र केंद्र में बैठ गया तो आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी।
इसके साथ ही देखिए आपका भाग्य भाव। भाग्य भाव में इस समय उच्च का राहु चल रहा है। राहु ऐसा ग्रह है जो अचानक कोई काम कराता है और उसके ठीक सामने शनि व केतु चल रहे हैं और 28 मार्च को शनि व केतु के साथ गुरु भी बैठ जाएँगे, यानी भाग्य भाव में स्वराशि का गुरु देखेगा भाग्य भाव को। तो मैं तो कहती हूँ भाग्य भाव इतना प्रखर हो गया है कि अगर तुला राशि के जातकों का अचानक ही कोई भाग्य उदय हो जाए तो मुझे मुझे कोई अचंभा नहीं होगा, बशर्ते उनकी कोई दशा जो है पॉजिटिव चल रही हो तो उनके भाग्योदय होने की संभावना ही बनी हुई है। साथ ही आपका तीसरा भाव बड़ा प्रबल हो रहा है। तीसरे भाव से विचार करते हैं अपन संपर्क का, संचार का, लेखन का, मीडिया का, फिल्मों का, एक्टिंग का, फैशन डिजाइनिंग का, इस तरीका सा। तो ये बड़ा महत्वपूर्ण, ऐसे लोग जो पत्रकारिता में जुड़े हैं, खेल कूद में भाग लेते हैं और जो शौर्य, जिनके ऐसा काम जिसमें सेना पुलिस के लोग जिनमें पराक्रम की जरूरत पड़ती है, तो उनके लिए भाव इतना महत्वपूर्ण बनकर आया है कि आपके इस भाव से संबंधित काम होने वाले हैं। आप प्रॉपर्टी का काम करते थे उसमें तो फायदा है ही, आपको लेखन का काम, आप कुछ किताब लिख रहे थे, कोई मीडिया बना रहे थे, कोई सीरियल सीरियल थे, मीडिया से जुड़े हुए थे, पत्रकारिता से जुड़े हुए थे, तो आपके लिए भाव बहुत अच्छा बनने वाला है। और आपकी यात्राएँ भी होती दिखाई दे रही है। केतु जो है आपको घुमाएगा। कैसे? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, केतु घुमाएगा और घूमने से आपको लाभ भी होगा। तीसरा भाव बहुत प्रबल है। तीसरा भाव से अपन यात्रा का ही विचार करते हैं, तो यात्रा के लिए बहुत बड़ा प्रबल भाव है। साथ ही क्योंकि ऐसा हो जाता है कि इससे पहले मंगल यहाँ चल रहा था, अगर आपका कोई धन कहीं से आना होता, वो रुका हुआ था, तो वो मार्च के महीने में आपका वो धन भी आ सकता है। इसके अलावा अब हम बात करते हैं कि तुला राशि के जातकों के लिए सावधानी रखने की जरूरत क्या है। पहली सावधानी तो यह है कि मंगल की पोजीशन आपके लगन पर है, तो आपको जो है गुस्सा ज़्यादा आएगा, क्योंकि मंगल जो है उष्ण प्रकृति का ग्रह है, अग्नि तत्व का ग्रह है, तो आपको काम में कई बार झिकझिक होगी, आपको ऐसा लगेगा कि मैं ही मेहनत कर रहा हूँ, दूसरे मेरी मदद नहीं कर रहे, ऐसा कुछ विवाद की स्थिति बनेगी। पर जीवन साथी के संग विवाद नहीं होगा, जीवन साथी के संग संबंध अच्छे रहेंगे। इसके अलावा आपको ध्यान देने की जरूरत है कि आपकी गुरु या बुध की दशा या अंतर्दशा चल रही हो तो भी सावधानी बरतें, क्योंकि गुरु आपका षष्ठेश है और बुध आपका द्वादश है। इसके अलावा जो विद्यार्थी हैं, क्योंकि उनके उसमें एक शत्रु क्षेत्रीय ग्रह चल रहा है सूर्य कुंभ राशि में, विद्यार्थियों को पढ़ाई में बाधा आएगी। साथ ही राहु की दृष्टि भी आपके पढ़ाई के भाव पर है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो विद्यार्थियों को पढ़ाई में बाधा आएगी। साथ ही प्रेम संबंधों के लिए भी मैं समय जो है उत्तम नहीं मानती, क्योंकि आपके पंचमेश की युति केतु के साथ हो गई, तो आपके अपने प्रेमी के साथ कोई विवाद होने की संभावना बनी हुई है। तो ये तो थी तुला राशि वालों के लिए नेगेटिव बात। अब हम देखें तुला राशि वालों के लिए तिथियां कौन सी सही निकल कर आई हैं। जो तिथियां निकल के आई हैं उनका निर्धारण मैंने तब किया है कि जब चंद्रमा आपका सही पोजीशन में था। चंद्रमा कब सही पोजीशन में होगा? जब चंद्रमा तुला में होगा, धनु में होगा, मीन में होगा, मेष में होगा, कर्क में होगा या सिंह में होगा, तो ये चंद्रमा आपको बढ़िया फल देगा। वो कौन सी तिथियां थी जिसमें चंद्रमा बढ़िया होगा? वो होगा एक व सात मार्च, आठ व नौ मार्च, दस व ग्यारह मार्च, सत्रह व अठारह मार्च, उन्नीस व बीस मार्च, तेईस व चौबीस मार्च, अट्ठाईस अट्ठाईस व उनतीस मार्च। तो ये शुभ तिथियाँ निकल के आ रही हैं आपके लिए। इन तिथियों में अगर आप किसी काम का विचार करते हैं, आप कहीं जाने की सोच रहे थे, किसी काम के बारे में सोच रहे थे, तो आपके लिए ज़्यादा फल बढ़िया होगा। आप हो सके तो इसी में अपनी यात्रा प्लान करिए, किसी से मिलने, मुलाकात के बारे में सोचिए, क्योंकि इस समय आपका चंद्रमा बड़ा पॉजिटिव होगा। चंद्रमा क्या हमारा मन का कारक है। अगर चंद्रमा पॉजिटिव होता है तो हमारी सोच पॉजिटिव हो जाती है। तो इसलिए इन तिथियों में आप किसी भी कार्य का विचार करिए। अब ऐसी अशुभ तिथियां कौन सी हैं तुला राशि के जातकों के लिए जिसमें उनको सावधानी बरतनी है और किसी नए काम का विचार नहीं करना। वो अशुभ तिथियां वो हैं जब चंद्रमा उनका मकर का होगा, वृषभ का होगा या कन्या का होगा, यानी चौथा, आठवां या बारहवां होगा, तो उसमें उनको सावधानी रखनी होगी। वो तिथियां होंगी दो व तीन मार्च, चार व बारह मार्च, तेरह व चौदह मार्च, इक्कीस व बाईस मार्च, तीस व इकतीस मार्च। इसमें आपको विशेष रूप से सावधानी रखनी है। इसमें चंद्रमा जो है आपका अशुभ होगा। क्योंकि चंद्रमा अगर अशुभ होता है तो मन में मन की स्थिति सही नहीं रहती, आपके डिसीजन गलत रहते हैं, आप किसी बात के बारे में ढंग से सोच नहीं पाते, किसी काम की सही प्लानिंग नहीं कर पाते। इसलिए इस दिन यात्रा ना करें, वाहन को सावधानी से चलाएं और अपने खर्चों पर नियंत्रण रखें। तो ये तो मैंने बताया तुला राशि वालों के लिए मार्च 2019 कैसा है। दर्शकों मैं आपको फिर बता दूं, ये मेरा राशिफल जो है ये आपके गोचर पर आधारित है कि तुला राशि में इस समय जो ग्रह चल रहे हैं वो क्या फल देंगे। अगर आप जानना चाहते हैं कि आपकी कुंडली का फल क्या मिलेगा तो उसके लिए देखना जरूरी है आपका लगन क्या है, आपकी किस ग्रह की दशा चल रही है, वो ग्रह आपकी कुंडली में किस भाव में बैठा है और वो गोचर में किस भाव में चल रहा है, उसके आधार पर निर्धारण होगा कि आपको इसका क्या फलित मिलेगा। इसके साथ ही दर्शकों मैं आपसे फिर कहूंगी, अगर आप मुझसे प्रश्न पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में अपने डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस दे सकते हैं और कृपा करके एक बार में एक ही प्रश्न पूछें। इसके साथ ही दर्शकों मैं अपना वीडियो समाप्त करती हूँ। इसके साथ ही मेरी आपसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।